क्या एक बार फिर से बंद होने वाला है ये भूटान गेट? ये सवाल आज हम लोग आप सभी के समक्ष इसलिए रख रहे हैं दोस्तों, क्योंकि कुछ दिनों से इस तरह की अफवाहें बाजार में गर्म है कि कुछ दिन में एक बार फिर से भूटान गेट बंद हो सकता है। हालांकि ये एक महज एक अफवाह ही है। आप सभी को बता दें दोस्तों कि 23 सितंबर को जब भूटान गेट फिर से पर्यटकों के लिए और सभी लोगों के लिए जब खुल गया था, तब से JAIGAON और भूटान में फिर से वो पुरानी रौनक वापस लौटती हुई नजर आई थी। लेकिन जब से चाइना में एक बार फिर से कोरोना ने दस्तक दिया है, ओमिक्रॉन का एक नया वेरिएंट एक बार फिर से जब से दस्तक दिया है, तब से पूरे दुनिया भर में ये खतरा मंडराने लगा लग रहा है और साथ-साथ में सभी देश अब इस विषय में चिंता करने लगे हैं। हालांकि आपको बता दें दोस्तों कि कुछ ही दिन पहले ये भी खबर प्रकाश में आई कि भारत में भी नए वेरिएंट के चार, चार मरीज पाए गए हैं, चार केसेस पाए गए हैं। हालांकि अभी भी पश्चिम बंगाल में इसका कोई असर देखने को नहीं मिल रहा और JAIGAON में खासकर इसका कोई भय इस समय नहीं देखा जा रहा है। और साथ-साथ में अगर मैं भूटान का कहूं दोस्तों, तो भूटान में भी इस तरह का कोई भी अभी तक केसेस डिटेक्ट नहीं हुआ है। भूटान के स्वयं, भूटान के स्वयं हेल्थ मिनिस्टर जो हैं दिचेन वांगमो ने खुद ये जाहिर किया है, ये खुद स्टेटमेंट दी है हाल फिलहाल में कि भूटान को इस, इस वेरिएंट को लेकर चिंतित होने की बात नहीं है। भूटान में वैक्सीनेशन का जो प्रक्रिया है काफ़ी बढ़िया तरीके से फुलफिल किया गया है, काफ़ी रेट काफ़ी अच्छा है, वहाँ पे जो कोविड प्रोटोकॉल है काफ़ी बढ़िया से फॉलो किया जा रहा है, इसलिए भूटान वासियों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और भूटान में अभी तक ऐसा कोई भी नया केस अभी तक नहीं मिला है। लेकिन आपको ये भी देखने को मिलेगा कि भूटान के लोग कितने सतर्क हैं। भूटान के जो निवासी हैं वो मास्क लगा के बाहर निकल रहे हैं। जब भी भारत JAIGAON में आ रहे हैं मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं। बाज़ारों में एक बार फिर से मास्क सैनिटाइज़र फिर से बाज़ारों में दुकानों में दिखने लगा है, बिकने लगा है। और ये अच्छी बात है कि लोग इस बार प्रिकॉशंस के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, प्रिवेंशन के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। और यही अपील, यही अपील तमाम सरकारें अपने देशवासियों से कर रहे हैं कि प्रिकॉशन लिया जाए, प्रिवेंशन लिया जाए, प्रोटेक्शन लिया जाए। और कोरोना अभी भी उस तरह का घातक अभी इस अभी सिचुएशन नहीं है, डरने वाली बात नहीं है। और जो बाज़ार में अटकलें लग रही हैं, जो अफवाह फैल रही है कि भूटान गेट बंद होने वाला है, ये केवल एक एक अफवाह है, इस पे ना जाएं। अभी भी स्थिति अभी भी स्थिति कंट्रोल में है, कोई घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन लेकिन लोगों से ये अपील करना चाहेंगे कि आप सुरक्षा के मद्देनज़र आप ध्यान दें कि आप जो गाइडलाइंस आपको सरकार दे रही है, मास्क का इस्तेमाल करना, सैनिटाइजर्स सैनिटाइजर्स यूज़ करना, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना, गैदरिंग से बचना, ये एक प्रिकॉशंस का एक स्टेप्स है जिसे आप अगर फॉलो करते हैं तो ज़्यादा सुरक्षित रहेंगे। और हम और भी कुछ लोगों से बात करेंगे। भारत में भी, भारत सरकार भी काफ़ी चौकन्ना है। हेल्थ डिपार्टमेंट, हेल्थ मिनिस्ट्री जो है इस विषय में राज्य सरकारों के साथ बातें कर रही हैं कि किस तरह से इस स्थिति से निपटा जाए। लेकिन लेकिन डरने वाली बात नहीं है। लोगों से यही अपील करना चाहेंगे कि भयभीत ना हो, सरकार का निर्देश आने तक आप लोग अपने तैयारी स्वयं करके रखें। बचाव के लिए ज़्यादा बेहतर होगा कि आप मास्क इस्तेमाल करें, सैनिटाइजर्स यूज़ करें, लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं है। हम लोग चलते हैं, कुछ लोगों से भी बात करेंगे। और दोस्तों, हम लोग यहाँ के स्थानीय जो निवासी हैं, बिजनेसमैन हैं, उनसे बात करेंगे। नमस्कार अंकल, क्या नाम है आपका?
नमस्कार, ललन प्रसाद गुप्ता।
आ, ललन जी, ये बताइए कि कुछ दिनों से JAIGAON में एक अफवाह फैल रहा है कि फिर से भूटान गेट बंद हो जाएगा,
नहीं, ऐसा तो कोई बात नहीं, अफवाह झूठ मूठ को फैला रहे हैं लोग।
झूठ मूठ के फैलाया जा रहा है।
हम्म, फैला
और कुछ लोग कह रहे हैं कि चाइना में कोरोना बढ़ गया है, भूटान में भी हो जाएगा, JAIGAON में भी हो जाएगा। लोग इस तरह के तरह तरह के बातें कर रहे हैं।
ये सब अफवाह उड़ा रहे हैं। चाइना में है, इंडिया में थोड़ी आएगा। उसके लिए तो गवर्नमेंट तैयार ही है।
जी जी जी। और JAIGAON में देखा जा रहा है काफ़ी लोग हैं जो भूटान से आ रहे हैं, मास्क इस्तेमाल कर रहे हैं। JAIGAON में ऐसा कुछ नहीं देखा जा रहा है।
JAIGAON में नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो मास्क यूज़ कर रहे हैं अच्छे हैं, अच्छा है।
अच्छे हैं। तो आप क्या कहना चाहेंगे कि सुरक्षा के मद्देनज़र
पूरा मास्क लगा कर ही चलना चाहिए,
लगा के चलना चाहिए? और ये ये जो अफवाहें फैल रही हैं, इससे क्या लगता है आने वाले दिन में कोई फ़र्क पड़ने वाला है?
कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है।
कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं। देख सकते हैं, स्थानीय निवासी हैं, यहीं के बिजनेसमैन है, कह रहे हैं ये एक महज अफवाह है, अफवाह पे ना जाए। चाइना में निश्चित रूप से वहाँ पे कोरोना का केसेस बढ़ा है, ओमिक्रॉन का केसेस बढ़ा है, नए वेरिएंट के ऊपर काफ़ी बातें उठ के आ रही हैं, जानकारियाँ प्राप्त हो रही हैं, लेकिन भारत में अभी भी अभी भी हम लोग सेफ हैं। भूटान में भी अभी भी एक भी केस नहीं है। हमारे JAIGAON वासियों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, भूटान के लोगों को भी कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, सरकार अगर कह रही है कि आप मास्क इस्तेमाल करें, सैनिटाइज़र यूज़ करें, तो आपकी सुरक्षा के मद्देनज़र कह रही है, उसे ज़रूर फॉलो करें। चलते हैं और भी कुछ लोगों से बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम राजकिशोर जायसवाल है।
JAIGAON में इस तरह का अभी हल्ला चल रहा है, JAIGAON में इस तरह का अभी एक हल्ला चल रहा है कि फिर से भूटान गेट बंद हो जाएगा। क्या लगता है फिर से भूटान गेट बंद होने वाला है?
नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है कुछ। ये सब अफवाह है सब आदमी रंग बिरंग का आदमी जैसा पाया वैसा बोलता है आदमी।
क्या है ये केवल अफवाह है? तो ऐसा ऐसा क्यों बोल रहा है?
अब पता नहीं आदमी लोगों को देखिए अफवाह फैलाने वाला तो बहुत है। यहाँ तो कुछ नहीं है यहाँ तो सब देखिए भीड़ भड़ाका अच्छा है सब चल रहा है बढ़िया ही चल रहा है।
और लोग कह रहे हैं, न्यूज़ में भी आ रहा है, चाइना में कोरोना फिर से दस्तक दे दिया है, फिर से बढ़ रहा है, इंडिया में भी आएगा, भूटान के लोग भी परेशान हैं। क्या लगता है सिचुएशन क्या बिगड़ रहा है?
नहीं नहीं वो चाइना में ही बिगड़ेगा इंडिया में नहीं बिगड़ेगा ये नहीं बिगड़ेगा।
और आप आपको इतना भरोसा है कि इतने इंडिया में और भूटान में कुछ नहीं होने वाला?
नहीं नहीं कुछ नहीं होने वाला है अभी।
भूटान गेट नहीं बंद होगा।
नहीं बंद होगा ये। नहीं।
देख सकते हैं दोस्तों, लोग लोग अभी भी यही कह रहे हैं, लोग अभी भी यही कर रहे हैं, दुकानदार भी अभी भी यही कह रहे हैं कि डरने वाली कोई बात नहीं है, भारत में स्थिति एकदम कंट्रोल में है। हालांकि चार केसेस डिटेक्ट हुए हैं, लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं है। और साथ-साथ में भूटान में अभी तक कोई केसेस डिटेक्ट नहीं हुए हैं। लिहाजा लोग जो भी अगर इस तरह के बातें कह रहे हैं कि फिर से लॉकडाउन हो जाएगा, भूटान गेट बंद हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। अफवाहों पे आप लोग ध्यान ना दें और अपना सुरक्षा के मद्देनज़र निश्चित रूप से मास्क इस्तेमाल करें, सैनिटाइजर्स यूज़ करें। आप देख सकते हैं तमाम लोग यहाँ से जो जा रहे हैं, चाहे JAIGAON के लोग हों, चाहे बाहर बाहर के पर्यटक हो, चाहे भूटान के निवासी हो, सब आप देख सकते हैं मास्क इस्तेमाल कर रहे हैं। सुरक्षा के मद्देनज़र अपना अपना जिम्मेदारी जो है वो निभा रहे हैं। हम लोग और भी कुछ लोगों से बात करेंगे और जानकारी लेंगे। दादा क्या नाम है आपका?
हरिशंकर शाह।
कहाँ से हैं आप?
JAIGAON।
JAIGAON से हैं। कहाँ जा रहे हैं? भूटान में।
जी।
तो अभी आप मास्क लगाए हैं, अच्छी बात है। क्या कुछ इस तरह का गाइडलाइंस भूटान में है कि मास्क लगा के ही जाना आना है, ऐसा कुछ है?
जी है।
है। तो क्या लगता है, न- कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि गेट फिर से बंद हो जाएगा, क्या लगता है बंद होने वाला है?
सुन रहे आदमी लोग बोल रहा है कि फिर से बंद।
आदमी लोग बोल रहे हैं, तो क्या लग रहा है ये सच में होने वाला है कि केवल एक अफवाह है?
जी। अब ये पता नहीं हम नहीं बोल सकते हैं।
नहीं बोल सकते हैं।
जी।
अ, क्या लग रहा है कि इतने फिर से कोरोना का डर ऐसा लोगों में दिख रहा है?
दिख रहा है थोड़ा थोड़ा जी।
दिख रहा है, इसीलिए लोग मास्क लगा रहे हैं।
जी जी।
अच्छा, अभी भूटान में आप क्या काम करने के लिए जा रहे हैं?
जी।
लोगों को क्या बोलना चाहेंगे?
हम बोलेंगे कि सब मास्क लगाए सेफ रहें।
मास्क लगाएं, मास्क लगाने से वैक्सीनेशन ज़्यादा ज़रूरी है मेरे ख्याल से।
मास्क भी ज़रूरी है जी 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 जी।
मास्क भी जरूरी है, वैक्सीनेशन भी जरूरी है। तो देख सकते हैं लोग लोग अभी भी असमंजस में हैं, यहीं के निवासी हैं, भूटान जा रहे हैं, कोई काम से जा रहे होंगे। आप देख सकते हैं तमाम लोग जो भूटान से निकल रहे हैं, JAIGAON आ रहे हैं, सभी के चेहरे के ऊपर मास्क लगा हुआ आपको देखने को मिलेगा। हालांकि अभी भी JAIGAON में, JAIGAON में लोग लोग मास्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। हालांकि वैक्सीनेशन के ऊपर ज़्यादा जोर दिया गया था सरकारें द्वारा और लगभग लगभग अधिकांश लोगों ने वैक्सीनेशन को पूरा किया है और ये डर से, ये डर से मुक्त हैं कि कोरोना, कोरोना से वो लोग नहीं डर रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक बार फिर से जाते जाते मैं एक बार फिर से ये कहना चाहूँगा कि डरने वाली कोई बात नहीं है, मास्क का इस्तेमाल कीजिए, सैनिटाइजर्स यूज़ कीजिए, सरकार का जो भी गाइडलाइंस है उसको फॉलो कीजिए। और, और ये भी मैं कहना चाहूँगा कि अफवाहों पे ध्यान मत दीजिए। हम लोग और एक दुकानदार से बात करेंगे। नमस्कार अंकल, क्या नाम है आपका? आइए ना, आइए ना, आपसे थोड़ा बात करेंगे, कभी कभार तो आपसे मुलाकात होता है। क्या नाम है आपका?
सुरेंद्र।
अच्छा, ये बताएं कि एक बार फिर से हल्ला हो रहा है कि भूटान गेट बंद होने वाला है।
नहीं अफवाह है ये सब अफवाह है।
अफवाह है। कोरोना तो बढ़ रहा है,
ना कहाँ बढ़ रहा है इंडिया में?
चाइना में बढ़ा है, इंडिया में नहीं है।
हाँ, चाइना में बढ़ा है इंडिया में नहीं है।
तो क्या लगता है भूटान के लोग सब मास्क लगा रहे हैं, इंडिया में ज़्यादातर लोग नहीं लगा रहे हैं?
यही जो अपना अपना ये है।
वैक्सीन पे ज़्यादा भरोसा है कि वैक्सीनेटेड हैं, चलिए आ, मतलब कोरोना उनका कुछ नहीं बिगाड़ा।
ना ना कोरोना <laughs> कुछ नहीं होगा इसे।
क्या कहना चाहेंगे लोगों को, क्या कहना चाहेंगे इस समय?
क्या कहना चाहेंगे सब तो अभी तो इंडिया में कोई डरने वाला बात है नहीं।
जी, भूटान में, भूटान में, भूटान में भी नहीं है।
हाँ, वही है। भूटान में भी नहीं है वहाँ पर तो और अमेरिकन लगा हुआ है।
जी जी, तो लोगों को क्या बोलेंगे आप?
क्या बोलेंगे? फिर भी अपना सुरक्षा के लिए लगाता है आदमी।
जी जी, देख सकते हैं स्थानीय जितने भी दुकानदार हैं, निवासी हैं, यही कह रहे हैं कि डरने की कोई बात नहीं है, अफवाहों पे ध्यान ना दीजिए। और दोस्तों इस समय हम लोग जा रहे हैं Kalchini block chamber of commerce के जनरल सेक्रेटरी हैं राकेश पांडे जी, उनसे बातें करेंगे और उनसे जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। नमस्कार राकेश जी,
नमस्कार जी, नमस्कार।
आपके पास हम लोग आए हैं। JAIGAON में एक अफवाह चल रहा है कि फिर से भूटान गेट बंद होने वाला है, लोग कह रहे हैं कि कोरोना बढ़ रहा है, भूटान गेट बंद होगा, लॉकडाउन हो जाएगा, क्या लगता है आपको?
देखिए पूरा विश्व में चाइना का लेके सारे लोग चिंतित है। चाइना में कोरोना का महामारी बढ़ रहा है, जिस हिसाब से टीवी चैनल के माध्यम से हम लोग को जानकारी मिल रहा है। कोरोना तो एक डरने वाला चीज़ है, ज़्यादा डरना नहीं है, सतर्क रहना है, सावधान रहना है। इसको ध्यान में रखते हुए देखिए, अपना इंडिया में भी थोड़ा सा एयरपोर्ट हो, रेलवे स्टेशन हो, हर स्टेट अपना अपना गाइडलाइन जारी कर रहे हैं और सावधानी बरत रहे हैं और हम सबको सावधानी बरतना चाहिए। लेकिन उतना चिंता होने का बात नहीं है। हाँ, जहाँ तक रहा भूटान गेट का बात, तो भूटान गेट तो भूटान गेट का अपना सरकार है, अपना आइन है, दूसरा कंट्री है, वो अपना हिसाब से जो भी कुछ कर सकता है। लेकिन अभी तक भूटान सरकार के द्वारा कोई भी कोविड के लेके गेट बंद करने के लेके कोई भी नोटिफिकेशन हम लोग को नहीं मिला, जानकारी नहीं मिला। ऐसी अफवाह तो बहुत होता है, अफवाह पर हम लोग को ध्यान नहीं देना है, जेन्युइनिटी पर जाना है। और जब तक भूटान गवर्नमेंट के तरफ से, इंडिया गवर्नमेंट के तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन न आए, उसको हम लोग मानेंगे नहीं, मान नहीं है।
कुछ दिन पहले अभी हाल फिलहाल में ही भूटान के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं दिचेन वांगमो जी, उन्होंने साफ कह दिया कि डरने की कोई बात नहीं है, भूटान में कोई भी एक भी केस नहीं है और वैक्सीनेशन का जो प्रक्रिया है काफ़ी बढ़िया से हुआ है, लोग सुरक्षित है, डरने की कोई बात नहीं है।
हाँ, बात सही है। एक्चुअल में क्या है, इंडिया में भी वैक्सीनेशन काफ़ी हो गया है और आपका थर्ड डोज भी लोग लगा चुका है। भूटान में भी आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड डोज लग चुका है। तो गवर्नमेंट ने एकदम हेल्थ मिनिस्ट्री अलर्ट कर रहा है जो किसी को घबराने का, डरने का, ज़्यादा चिंता करने का बात नहीं है। हाँ, लेकिन सावधानी बरतना है। जो भी बाहर कंट्री से जो फ्लाइट आ रही है, जो जो कंट्री में इस तरह का केस है, उसको ऑलरेडी गवर्नमेंट गाइड कर रही है, ध्यान दे रहा है, गवर्नमेंट का नज़र में है और वो लोग देख रहा है। और हम लोग को भी ज़्यादा डरने का नहीं है। एक्चुअल में इंडिया में भी कोई कोविड नहीं है, भूटान में भी नहीं है, इसलिए ज़्यादा घबराने का नहीं है। और जनता को आपका चैनल के माध्यम से हम यही बोलना चाहेंगे कि किसी भी अफवाह में न जाए, अफवाह में न जाए। और सरकार के जो भी गाइडलाइन होगा वो लिखित में आता है। सरकार, इंडिया गवर्नमेंट, भूटान गवर्नमेंट, जो भी चीज़ होता है नोटिफिकेशन जारी करता है, उसी को हम लोग मानेंगे, उसी हिसाब से चलेंगे।
धन्यवाद राकेश जी हमसे बात करने के लिए। आप देख सकते हैं Kalchini block chamber of commerce के जनरल सेक्रेटरी राकेश पांडे जी ने साफ शब्दों में ये कहा है कि इस तरह के अफवाहों पे ध्यान ना दे। अगर कुछ भी होता है तो सरकार जो है नोटिफिकेशन जारी करती है। जब तक कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं होता आप लोग कतई लोगों का कहा हुआ बातों पे ना जाएं। भूटान गेट ना बंद होने वाला है, ना लॉकडाउन होने वाला है, ना इस बारे में कोई चर्चा चल रही है। महज जो भी बातें उठ के आ रही हैं अफवाह है, अफवाह का बाज़ार गर्म है, लेकिन इस इस गर्मी के चक्कर में आप अपने दिमाग को गर्म ना करें, शांति बनाए रखें। हम लोग अभी भी सुरक्षित हैं, बस सरकार द्वारा, प्रशासन द्वारा जो भी निर्देश आता है उसका सख्ती से पालन करें। और दोस्तों हम लोग कोशिश करेंगे किसी भूटानी नागरिक से बात करने के लिए। Brothers, are you from Bhutan? Okay, what's your name?
Sonam Gyaltsen.
And what's your name?
Sonam Gyaltsen.
Okay, you are comfortable with Hindi और इंग्लिश?
Both.
Both.
I can speak both.
Hindi में बात कर सकता है हम लोग?
हाँ बोलना।
अच्छा, uh, ये कहिए, let's talk in English. There is a message going or circulating, uh, fake uh, rumors uh, circulating in the market that Bhutan gate is going to be closed sooner. Do you think it's going to happen?
I guess it will not happen.
It will not happen.
No.
Why, why do you think so?
Because Many of our citizens prefer to do shopping over here. No, it will not so.
Yeah. Uh, but the thing is, uh, COVID cases are increasing in China.
But not in Bhutan, no.
New, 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 new variants have come up, and uh, people are worried uh, that uh, again the COVID will come. So, do you think that thing is going to happen?
No, no, no.
That is not going to happen. Uh, government is doing well.
Yes,
Uh, people in Bhutan has got vaccinated.
yes.
So what what do you want to t- say to the people who are who are saying these rumors that uh, Bhutan Gate is going to be closed once again, India will be under lockdown or Bhutan will be under, under lockdown, and uh, earlier what was happening will happen again.
Nothing will happen. All is well.
All is well.
Okay. Bye.
Thank you thank you for talking with us. आप देख सकते हैं भूटनीज भूटनीज लोग भी काफ़ी काफ़ी एश्योर्ड हैं कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, कि महज एक अफवाह है। लोग जो भी कह रहे हैं कि भूटान गेट फिर से बंद होगा, लॉकडाउन होगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। कोविड निश्चित रूप से चाइना में चाइना में स्थिति भयंकर हो रहा होगा, लेकिन भारत में ऐसा कुछ नहीं है, भूटान में भी ऐसा कुछ नहीं है, लोग निश्चिंत हैं। लेकिन दोस्तों एक बार फिर से मैं कहूँगा कि सुरक्षा अपने हाथों में है। सुरक्षा के मद्देनज़र सरकार के द्वारा जो भी गाइडलाइंस इशू होता है उसको पालन करें, सुरक्षित रहें। यही आशा के साथ इस समय मैं अलविदा लेना चाहूँगा। जय हिंद।